नमस्कार दोस्तों मैं आपको स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब चैनल टार्गेट वी तैस्के में दोस्तों आज हम क्लास 6 की जुगरॉफी का जो चैप्टर 3 है क्या है पृत्वी की गतियां उसके बारे मैं पढ़ेंगे चलिए श्टार्ट करते हैं जैसा कि आप चानते हैं कि पृत्वी की गति दो प्रकार की होती है पहली घूनन एवं दूसरी क्या है परिक्रमन घूनन मतलब क्या होता है रोटेशन ठीक है रोटेशन तो रोटेशन क्या होती है जैसे आपने लट्टू को गुमाया है तो वो अपने एक्सिस पे ऐसे ऐसे गूमता है यह access हो जाएगी तो ऐसे करके जो लट्टू गूमता है अपने अर्च पर उसी गती को हम क्या कहते है गूनन और परिक्रमण क्या कर लाता है जैसे यह sun है ठीक है यह sun है और इसके around में अर्थ जो गूमती है उसको क्या कहते है उस गती को परिक्रमण यह revolution क्या बोल revolution ठीक है तो उसको पूलते है revolution तो फष्ट वाली जो गती है वो गूनन की और दूसरी क्या है परिक्रमण तो प्रित्वी की कितने प्रकार की गतिया है दो प्रित्वी का अपने अक्ष पर गूमना गूनन कहलाता है तो यह वाला जो अक्ष है यह हम लोगोंने क्या माना हु किसे परिक्रमण कहते है ठीक है आगे देखते हैं तो सूर के चारों यह एक इस्तिर कच्छ हमें प्रित्वी का अक्ष एक कालपनिक रेखा है जो इसके कच्छी सतैसे चाच्छ सही एक बटा दो अंसका कोन मनाती है वे संतल जो कक्छ के द्वारा बनाया जाता है उसे तो इसके लिए हमने क्या किया कि जैसे ये क्या है ये हमारा globe मालो ये हमारी पृत्वी है तो जो ये वाला अक्ष है इसका middle वाला ये वाला ठीक है ये वाली line तो ये वाला अक्ष हो गया इसका एक कल्पनिक रेखा और जो ये जिस तल पे है जिस face पे बना रहा है उसके कच्छी सत्य से ये कितना अंस का कोण बना रहा है ये हमारी कच्छा है उसके चार और घूम रहा है तो ये कच्छी सम्तल हो गया अब कच्छी सम्तल से जिसे अगर मैं कहूं अगर कच्छी सम्तल से ये क्या है कच्छी सम्तल से कितने छक्य शूकिय हुए तो यह वाली जो एक्सेजे न यह सीधी नहीं है यह वाली कच्छी सम्तल हो गया इससे भी कितना एंगिल साड़ेचा चाट इतनी अंस पर जुकिय हुए है अगर हम लोग इसको perpendicular इस वाले अक्ष से देखेंगे तो ये कितना है ये कितना जुकी होगी 23 कितना जुकी होगी 23 ठीक है अगर कक्छी तल से अगर जुका हुआ पूछे तो कितना है साड़े चाचट और अगर उसके perpendicular जो है कक्छी समतल के perpendicular जो अक्छी है उससे अगर हम लोग tilted देखेंगे तो वो कितना है 23 and half ठीक है तो कह रहा है कि वह समतल जो कच्छ के द्वारा बनाये जाता है उसे कच्छी समतल कहते हैं पृत्वी सूर से प्रकास प्राप्त करती है पृत्वी का आकार गोल के समान है इसलिए एक समय में सिर्फ इसके आदे भाग पर ही सूर की रोशनी प्राप्त होती है जैसे यह हमारी अगर पृत्वी है और अगर यहां पे हमारा सूर है यह है सूर यह हमारी पृत्वी तो जो लाइट पड़ेगी वो इस वाले भाग पर ही पड़ेगी जो इसके सामने होगा एक बार में एक ही भाग पर पढ़ पाईगी तो यहां पर क्या हो जाएगा यहां दिन हो जाएगा और यहां जहां पर प्रकास नहीं पढ़ पढ़ रहा है वहां पर हमारी रात हो जाएगी इसलिए एक समय में सिर्फ आधे भाग परी सूर की रोशनी प्राप्त होती है सूर की और वाले भाग में दि आप 3.2 में देख सकते हैं. अब हम लोग देखेंगे चीत्र में, तो क्या है? यह जो आपको दिख रहा है, यह क्या है? आपकी प्रिथी और उस पर जो यह देख रहा है, यह North Pole, यह है आपका आपका ये बन गया, उत्री धूरू, अदरशनी धूरू, और जो ये वाला ब्रत है ये वाला इसी को हम लोग बोलेंगे क्या इसी को हम लोग बोलेंगे पृति दीपती ब्रत क्योंकि ये क्या है यहाँ पे दिन है और यहाँ पे रात है तो ये दिन और रात को अलग करने वाला ब्रत है इसलिए इसको क्या बोलेंगे पृति रीपती बृत यह बृत अक्ष के साथ नहीं मिलता हमने देखा कि यह वाला अक्ष के साथ नहीं मिलता है यह अक्ष हो कही हमारी यह अलागी अपना है इस अक्ष के साथ तो नहीं मिलना है ठीक है अक्ष के साथ नहीं मिलता जैसा कि आप 3.2 में देख सकते हैं पृत्वी अपने अक्ष पर एक चक्कत पूरा करने में 24 गंटे का समय लेती है घूनन के समय काल को पृत्वी दिन कहा जाता है यह पृत्वी की दैनिक गती है कैसी गती है? दैनिक गती है इसका मतलब क्या हुआ? कि पृत्वी पर जो दिन रात होते है वो किस गती के कारण होते है वो गूनन गती के कारण होते है जो पृत्वी जो है वो अपने अक्ष पर गूमती है तो अपने अक्ष पर जो गूमती है उसी गती के कारण पृत्वी पर दिन और रात होते है ठीक है और जो मैंने आपको बताया था वो कच्छी समतल वाला वो देखिए ये फिगर बना हुआ है कि यहां पर देखो ये ये वाला जो दी है प्रिथवी के इसको और इस पर देखेंगे हम लो तो ये क्या लिखा है कि प्रिथवी का क्च्छी समतल है यहां पर खीची गई यह वाली जो इस ब्रत को दो बराबर भाकुण बाढ़ती है यह नौर्थ पोल हो जाएगा यहां साॉथ पोल हो जाएगा ये देखिए ये उपर वाली जो रेखा है आपकी ये उपर वाली जो रेखा है ये क्या है ये मकर रेखा है और जो नीचे है इसके साड़ी तेश डिग्री पे तो ये कौन सी है ये मकर रेखा है और जो उपर है ये आपकी करक रेखा है ठीक है आगे दिखते हैं अगर पृत्वी गुणन नहीं करे तो क्या हो सूर के तरफ आने वाले भाग के पृत्वी के भाग में हमेशा दिन होगा जिसके कारण उस भाग में गर्मी पड़ती रहेगी और दूसरे भाग में अधेरा रहेगा और पूरे समय उस पे ठंड रहेगी तो इस तरह की अवस्था में जीवन संभव नहीं हो पाएगा मतलब क्या है कि जहां पे ये सूरज है अगर ये पृत्वी है तो इस भाग पे तो रोशनी पड़ रही है तो यहां पे तो दिन हो जाएगा लेकिन जिस भाग पे सूरज की रोशनी नहीं पहुच पा रही है यहां पे रात हो जाएगा तो यहां रात की वज़े से यहां पर पहुँच जादा ठंड पढ़ने लगेगी और यहां दिन की वज़े से पहुच जादा गर्मी होने लगेगी जिस वज़े से यहां पर जीवन क्या है पॉस्विल नहीं हो पाएगा इस वज़े से अगर पृत्वी अपने गूणन नहीं करती है तो जीवन की जो संभावना है वो खतम जाएगी पृत्वी की दूसरी गती जो सूर के चार और कच्छ में होती है उसे परिक्मन कहा जाता है पृत्वी एक वर्स में तीन सो एक वर्स या 365 साई एक बड़ा चार दिन में सूर का एक चकर लगाती है हम लोग एक वर्स 365 वर्स दिन मानते हैं तथा सुब्दा के लिए 6 गंटे को हम इसमें नहीं जोडते हैं अगर ये 6 गंटे हम जोडते हैं इसी वज़े से जो लीपियर होता है ना हर वो चार वर्स में आता है जो तो चार अगर 6 multiply चार करेंगे तो क्या हो जाएगा 24 गंटे इसका मतलब है एक दिन इसलिए चार वर्स में जो है वो एक दिन बढ़ जाता है क्यों क्योंकि प्रिथिवी जो है वो सूर का चकल लगाने में कितना लेती है 365 सही एक बठा चार दिन लेती है मतलब जो 6 गंटे एश्टरा लेती है अब इस 6 गंटे जब एक साल 6 गंटे एश्टरा लेगी 2 साल में 12 गंटे हो जाएगा 3 साल में 18 और 4 साल में वो पूरा एक दिन आगे बढ़ जाएगा इसलिए leap year में कितने दिन होते है 366 दिन का एक leap year होता है ठीक है अब हम लोग जो ये सूर के चार ओर जो ये परिक्रमा परिक्रमा कर रहा है प्रित्वी उसको देखेंगे इस figure को समझेंगे तो अगर आप इस figure को देखेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे सूर है ये सूर है और यहाँ पे जो ये प्रि पोल है तो ये जो सूर की रोशनी है वो इस जगे पर सीधी पड़ रही है तो यहाँ पे क्या है कि जो अगर आप इस figure में देखेंगे ठीक है तो ये विस्वत रेखा हो जाएगी ये उपर क्या है करकरेखा कौन सी रेखा करकरेखा और नीचे क्या है मकर रेखा ठीक है तो जब ये सूर रहता है, जब 21 जून की बाता है, तो 21 जून को क्या करता है, कि सूर जो है, वो कर करेखा में, सीधा चमकता है, कर करेखा में, अगर सीधा चमकेगा, यहां पे, तो क्या हो जाएगा, यह क्या करेगा, कि कर करेखा में, सीधे चमकने के करण, यहां पे, जो दिन ह दिन है वो गरम होंगे अगर दिन गरम होंगे तो यहां क्या हो जाएगा ग्रीस में रितू होगी तो इसलिए यहां उत्री गोलार्द में क्या हो जाएगा ग्रीस में रितू और यहां पर दिन लंबे हो जाएगे दिन कैसे हो जाएगे दिन लंबे होंगे और जो राते होगी वो कैसी हो जाएंगी छोटी होगी राते कैसी होगी छोटी हो जाएंगी ठीक है तो उसी यह साब से इसका जस्ट उल्टा हो जाएगा यह उत्री गोलार्द में अब इसका जस्ट उल्टा क्योंकि सूर यहाँ पर है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इधे जा रही है डारिक्शन पर लेकिन यहां पर जो पोल्स हैं यहां पर नहीं पहुँच पा रही है तो यहां पर क्या हो जाएगी सीतरी तो यहां पर इसका जस्ट उल्टा कि दिन कैसे हो जाएंगे यहां लंबे होते थे तो यहां दिन कैसे हो जाएंगे छोटे यहां दि सूर विस्वत रेखा पर सीधा चमकता है जब सूर विस्वत रेखा पर अगर सीधा चमकेगा तो यहां पर दिन और रात कैसी हो जाएंगे बराबर हो जाएंगे मतलब दिन और रात ना तो दिन छोटे होंगे और ना ही रात बड़ी होंगे मतलब दोनों एक्वल होंगे ठीक तो जब सूर की किलने यहां से क्या है कि वो सीधा पड़ती है ना तो कहीं तिर्चा पढ़ेंगी और यह क्या है कि बिल्कुल विश्वत रेखा पर ही डायरेक्ट पढ़ेंगी तो इसलिए यहां पर देनौलाद कैसे बते हैं बराबर होते हैं फिर ऐसे हम लोग घूम तो बा जो क्रिस्मस डे मनाते हैं और वो कब मनाते हैं ग्रीस में तुमें मनाते हैं तो फिर हम लोग पिर्टवी अगर घुमी तो फिर 21 मार्च को फिर वही दना गया एक्नॉक्स वाली कंडीशन मतलब विसो वाली कंडिशन तो इस वाले विसो को क्या कहते है इस वाले विसो को बोलते है हम लोग सरद विसो बोलेंगे ठीक है और इसको क्या बोलेंगे वसंत विसो तो 21 मार्च को जब यह आ जाएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा यहां पर बोलेंगे यहां भी जो सूर की किरण है वो कैसी पढ़ रही है वो विस्वत रेखा पर डारेक्ट सीधी पढ़ रही है इस वज़े से यहां पर दिन और राद बराबर हो जाएंगे लेकिन यह कौन से दिन है 21 मार्च 21 मार्च को अब हम लोग अगर इस फिगर में देखें कि जैसे यह पृत्वी है अब मैं आपको इस फिगर से बता रहा हूँ तो यह विस्वत रेखा है उपर यह करके रेखा है नीचे क्या है मकर रेखा तो हम लोगों ने स्टार्ट करा यहां से 21 जून से तो 21 जून को यहां पे होगा सूर कहां पे मकर रेखा है तो यहां पे क्या होगा सीधे यहां गर्मी पड़ेगी ठीक फिर जैसे जैसे सूर नीचे आएगा फिर यहां पे कौन सी कंडिसन है 23 सितंबर की तो यहां 23 सितंबर हो जाएगा तो यहाँ दिन और रात पराबर होगी फिर वो नीचे आएगा तो सूर जैसे ही नीचे आएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा मकर रिखा तो 22 दिसंबर को कहाँ पर आएगा मकर रिखा पर तो यहाँ पर मकर रिखा पर आएगा तो देखो दच्छनी गुलार्द में अगर सूर आ गया तो यहां उत्री गुलार्द वालों के लिए तो यहां ठंड हो जाएगी लेकिन दच्छनी गुलार्द वालों के लिए क्या हो जाएगा क्योंकि यहां पे सूर आ गया तो यहां पर गर्मी पढने लगेगी, ठीक है ना, और फिर ऐसे ही सूर फिर उपर गया, तो इसको लगा यहां, यहां 21 मार्च, यहां क्या लगा, यहां देखो, 22 दिसंबर को आया था, अब इसके बाद 21 मार्च को फिर यह विस्वत रेखा पर पहुंच गया, ये वसंत भी सोवाया फिर ये करकर एखा पर पहुंचेगा तो फिर क्या जाएगा यहां पर फिर उत्री गोलारद में कौन ग्रीस में रितुआ जाएगी तो ये पूरा सूर का जो जो क्या है आप समझो कि उपर नीचे जो मुमेंट है उसकी कि पहले यहां पर फिर दीरे दी नीचे आया नीचे आया फिर वो कनवर्ट होके तो इसलिए हम लोग देखते हैं कि इस जोन को कौन सा जोन बोलते है उफर कड़ बनती है ठीक है तो यहां पर क्यों बोलते है क्योंकि यहां पर सूर की करणा है हमेसा पढ़ती रहती है तो यहां पर इसलिए क्या है गर्मी तो कभी करकर रेखा पर आएगा तो कभी विसवत रेखा पर आएगा थिक है आगे देखें तो चार वर्सों में प्रिटेक वर्स में बचे हुए 6 गंटे मिलाकर एक दिन यानी 24 गंटे के परावर होते हैं जैसा मैंने आपको बताया इसके अत्रेक दिन को फरवरी के महीने में जोड़ा जाता है इस प्रकार चौथे वर्स फरवरी माई 28 के बदले 29 दिन का होता है ऐसा वर्स जिसमें 306 दिन होते हैं इसे लीफ वर्स कहा जाता है पता लगाईए कि अगला लीफ वर्स कब होगा चित्र 3.3 से इस पश्ट है कि प्रित्वी दीर वर्ताकार पतपर सूर के चारों चक्कल लगाती है तो जो ये वाला मैंने फिगर दिखाया था 3.3 तो सूर के चारों कैसे चक्कल लगा रही है प्रित्वी आपने देखा कि ये जो है ये ऐसे पतपर ऐसे पत पर चकल लगा रही है तो ये क्या है दीर रिप्टत का elliptical path है ठीक है इस path पर जो प्रित्वी है वो सूर का चकल लगा रही है ध्यान दीजी रिप्रित्वी पूरे कक्ष में एक ही दिसा में जुकी हुई है सामानता एक वर्स को गर्मी, सर्दी, ठीक है चौथा सर्द इन रित्वों में बाटा गया है फिर रित्वों में परवलतन सूर के चारोड पृत्वी के इस्थिती में परवलतन के कारण होता है जैसे हम लोगों ने ये figure समझा था ये वाला figure तो सूर जब करकरे का पर था यहां गर्मी थी फिर यहां दिन राद बराबर होते थे फिर मकर्रेखा पे तो यहां गर्मी आ जाती थी यहां ठंड होती थी तो सेम यही वो कह रहा है कि जो यह रित्वों का जो परवलतन होता है वो पृत्वी की जो परिक्मर काल है उसके कारण होता है ठीक है आगे 3410 मþle 33 ने आप देखेंगे कि 21 जून को उत्री उर्यगुलाद में सूर की तरफ जुका हुआ है उत्री दूर्येखा के बाद वाले भागों पर 6 मैंई तक लगाताल दिन रहता है उत्री गुलारत के बहुत बड़े भाग में सूर की रोशनी प्राप्त होती है तथा इसलिए विस्वत बृत के उत्री भाग में गर्मी का मौसम तथा 21 जून को छेत में सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है पृत्वी के सबस्था को उत्री अनांत बोलते हैं तो उत्री अनांत किसको बोलते हैं कि जब पृत्वी 21 जून को सबसे लंबा दिन हो जाता है क्या है 21 जून को जब सबसे लंबा दिन और सबसे छोटी रात होती है तो इस position को ही हम लोग उत्रिया इनांत बोलते हैं ठीक है क्या बोलते हैं उत्रिया इनांत और 22 December को 22 December को दच्षनी दुरूफ सूर की और जुके होने के कारण मकर रिखा पर सूर की करना पड़ती है चुकि सूर की करना मकर रिखा पर लंबत पड़ती है इसलिए दच्षनी गुलाद में लंबे दिन तता छोटी रात वाली ग्रीश में ते तू होती है इसके ठीक विप्रीत इस्तिती उत्रि गुलाद में होती है प्रिथवी की इस सवस्था को दच्षनी इनांत बोलते हैं तो दच्षनी इनांत क्या बोलते हैं कि जब मकर रेखा पर सूर चमकेगा क्या है जब मकर रेखा पर सूर चमकेगा तो यहां पर दिन बड़े हो जाएंगी और रात हैं कैसी हो जाएंगी छोटी हो जाएंगी दिन बड़े कहां पर दच्छनी गुलाद में लंबे दिन और चोटी रात हो वाली यहां पर क्या हो ज लगेंगे यह रात लंबी होने लगेंगे तो पृत्वी की इस अवस्था को क्या बोलते हैं दच्छनिया इनानत बोलते हैं ठीक है क्या आप जानते हैं कि आज टेलिया में गिर्शन विर्थू में किसमस वर्ब को मनाया जाता है मैंने आपको बताया तो 21 मार्च औ 23 रंबर क को सूर की करने विस्वत बृत पर पड़ती है इस अवस्था में कोई भी धू सूर की ओन नहीं चुका रहता इसलिए पूरी पृत्वी पर रात वा दिन बराबर होते हैं इसे विशव कहा जाता है तो जब सूर की करने विस्वत बृता पर सीधी पड़ती है तो वहां दिन और रात क्या होते हैं बराबर होते हैं इस इस्तिती को क्या कहते हैं विसो की इस्तिती बोलते हैं 23 सितंबर को त्री गुलाद में सरत रितू होती है जबकि दक्ष्णी गुलाद में बसंत रितू होती है 21 मार्च को इसके विपरीत जबकि उत्री गुलाद में बसंत रितू और दश्री गुलाद में सलद रितू होती है इस प्रकार स्पष्ट है कि पृत्वी के घुनन एबं परिकमर के कारण दिन और रात रितू हो में परवर्तन होता है चलिए हम एक्सरसाइस को वाल देख लेते हैं तो पहला जो कुश्चन है उसका अंसर क्या है पृत्वी के अक्ष का जोकाव कौन है तो पृत्वी अपने अक्ष पर अगर कच्छी तल पर देखा जाए तो कितना जुकी हुई है इतना जुकी हुई है ठीक है अक्ष से बोल रहा है तब तो घूनन और एक्रमण को पर वास्त करें तो घूनन क्या थी जब पृत्वी क्या है अपने अक्ष पर घूमती थी तो जिसके कारण क्या होते थे दिन रात होते थे तो वही गती क्या है, leapvers leapvers, वह है, क्योंकि प्रिध्वी जो है, वो सूर, जो प्रिध्वी है, सूर का एक चक्छा Pal लगाने में, कितना दिन लेती है, 365 सही, 1-2-4 दिन, तो ऐसे ही, इसका मतलब है, 6 गंटे, extra लेती है, क्या लेती है, आयनांतों में क्या अंतर है तो उत्री आयनांत क्या है कि जब यह सूर्य जो है यहां पर क्या है करकरेखा और यह क्या है करकरेखा ठीक है तो जब सूर्य जो है वो करकरेखा पर सीधा चमकता है मतलब इसकी रोशनी जब सीधे करकरेखा पर पढ़ती है तो यहां पर क्या हो ढोगेगा दिन लंबे हो जाएगी और रात कैसी हो जाएगे दिन लंबे होगे और रात चोटी हो जाएगी और यहां पर क्या पढ़ेगी घ्रीस मीलितू पढ़ेगी यह घंटना कब होती हैु tenía 21ван dispatch वालि इसका जस्ट उल्टा कैसा कि बाइस दिसम्बर को क्या है बाइस दिसम्बर को जो सूर की किरना है वो मकर रिका पर सीधी पड़ती है तो यहां पर क्या हो जाएगी ग्रीस में रितू होगी दिन बड़े हो जाएगे और रात छोटी होगी रात कैसी हो जाएंगी छोटी होगी और इसका ज़स्ट उल्टा दिसम्बर में करकरेखा में होगा कैसा कि यहाँ पर सल्दी पड़ेगी यहाँ पर सल्दी पड़ेगी दिन छोटे और रात लंबी हो जाएंगी ठीक है इन्ही घटनाओं को हम क्या कहते हैं उत्तर और दठ्ठ के हिए उसी घटना को हम क्या कहते हैं विसो कहते हैं, तो ये दू घटना यह कब होती हैं ये एक तो होती है 21 remainder को जिसको वसंत 100 ohne sound ऑогодd t दूसरे और, जब सूर वी सटो त्रीछा पर आता है तो होती है 23 सितमबर को कब होती ए 23 सितंबर को इसको हम ङो क्चिक क्या बूलते है क्टर्छन क्या बाँ राट्ट में। तरी बाड़ बैक्चाह उत्त कॉज्चन का ऐनांग अलग अलग समय होता है क्यूं तो इसको हम figure में देखेंगे जो हमने पहले figure पड़ा हुआ था ये वाला figure तो यहां पे हम लोगों ने देखा कि जो ये उत्री आइनान था ठीक है तो यहां पे हमने देखा कि जो पृत्वी है वो अपने अक्षपर टिल्टेड है ये वाला तो जब सूर की रोशनी है तो यहां पे अगर हम देखेंगे तो नौर्थ पोल पर पड़ रही है ठीक है और यहां पे जो साउथ पोल है यहां पर लाइट नहीं पहुँच पा रही है तो यहां पर जो नौर्थ पोल है यहां पे जो बढ़ रही है तो यहां पे क्या हो जाएगे दिन हो जाएगे लेकर यहां क्या होगी रात होगी ऐसे ही हम लोग अगर देखेंगे इसको जब यह वाली गटना होती है कब दच्छनी आइनांत की तो यहाँ 22 December में यहाँ पे क्या होता है देखो ऊपर हम ने देखा तो यहाँ पे जो ऊपर वाला है जो सूर की रोचनी है वो North Pole पे नहीं पहुच पा रही उत्री गोलार्ड में तो यहाँ पे क्या ओजाएगी रात होगी और जहाँ पे यहाँ पे हमने देखा दच्छी गुलार्द में यहां सूर की रोशनी पहुंच रही है तो यहां दिन हो जाएगा तो यही हम लोगों को तेखना था कि इसी टिल्टिट की बज़े से यह क्या है दच्छण आइनांत अलग अलग समय में होता है उत्तर और दच्छण का जो आइनांत होते हैं वो अलग अलग समय में क्यों होते हैं क्योंकि प्रिथ्वी जो है अपने अक्षपर जुकी हुई है अब सेम ऐसी इसका है कि दुरों पर लगपर 6 महीने का दिन और 6 महीने की रात होती है लेकिन इसको इस पोजीशन से इस पोजीशन तक आने में कितने दिन लगे च्छे महीने का टाइम लग गया यहाँ जून से दिसंबर तक आने में इसको कितना लग गया च्छे महीने का टाइम लग गया तो इसी वज़े से हम लोग कहते हैं कि जो दुरूओं पर है वो 6 मईने का दिन और 6 मईने की रात होती है क्योंकि यहाँ पर जो है सूर का जो लाइट है वो उत्री दुरूओं पर पहुंच रहा है तो दिन हो जाएगा लेकिन ये कप और दच्छनी दुरूओं पर सूर की र की गती को क्या कहा जाता है तो प्रत्वी जब सूर के चार ओर चकल लगाती है तो उस गती को क्या कहते हैं हम लोग रिवल्यूशन जिसको हम पर एक किमर कहते हैं सूर की सीधी करण विस्वत ब्रत पर किस दिन पढ़ती है तो दो दिन पढ़ती थी कौन कौन था एक तो था माकर रेखा पर सीधा चमकेगा और यह घटना थी 22 दिसम्बर की तो यहां पर क्या हो जाएगा माकर रेखा में जब सूर चमकेगा तो यहां पर गर्मी का मौसम हो जाएगा तो यह पुलीशन किसकी होती है आस्ट्रेलिया की ठीक है आस्ट्रेलिया रित्वों में परवरतन प वहां तो गर्मी पढ़ने लगेगी ठीक है और जहां नहीं पहुचेगी वहां सर्दी पढ़ेगी एक लीफ वर्स में दिनों की संख्या कितनी होती है तो दिनों की संख्या कितनी होती है इलेप्टिकल मतलब दीर्ग विर्टाकार कच्छा में गुंती है दीर्ग विर्टाकार कच्छा में 21 जून को सूर की किरने सीधी पढ़ती है तो 21 जून को कहां पर सीधी पढ़ती है 21 जून को मैंने बताया था ये कर करेखा पर सीधी बढ़ती है किस पर बढ़ती है कर करेखा पर जितु में छोटे दिन होते हैं तो कब छोटे दिन होते हैं विंटर सीजन में ना सर्दी के मौसम में सर्दी के मौसम में जितु में दिन कैसे होते हैं छोटे होते हैं दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक हो सस्क्राइब जुरूर करें